आलस्य में जीवन बिताना आत्महत्या के समान है अधिक्तर आपकी गहन इच्छाओं से ही घोर नफरत पैदा होती है एक इमानदार आदमी हमेशा एक बच्चा होता है मृत्यू संभवत है मानविय वर्दानों में सबसे महान है सौंदर्य एक अलपकालिक अत्याचार है जिन्दगी नहीं बलकि एक अच्छी जिन्दगी को महत्ता देनी चाहिए मूल्यहीन व्यक्ती केवल खाने और पीने के लिए जीते हैं मूल्यवान व्यक्ती केवल जीने के लिए खाते और पीते हैं हर व्यक्ति की आत्मा अमर होती है, लेकिन जो व्यक्ति नेक होते हैं, उनकी आत्मा अमर और दिव्य होती है हमारी प्रार्थना बस सामान्य रूप से आशिरवाद के लिए होनी चाहिए, क्योंकि भगवान जानते हैं कि हमारे लिए क्या अच्छा है मैं सभी जीवित लोगों में सबसे बुद्धिमान हूँ क्योंकि मैं ये जानता हूँ कि मैं कुछ नहीं जानता हूँ इस दुनिया में सम्मान से जीने का सबसे महान तरीका है कि हम वो बने जो हम होने का दिखावा करते हैं जहां तक मेरा सवाल है, मैं बस इतना जानता हूँ कि मैं कुछ नहीं जानता अपना समय औरों के लेखों से खुद को सुधारने में लगाए ताकि आप उन चीजों को आसानी से जान पाएं जिसके लिए औरों ने कठिन मेहंत की है जूठे शब्द सिर्फ खुद में बुरे नहीं होते, बल्कि वो आपकी आत्मा को भी बुराई से संक्रमित कर देते हैं सिर्फ जीना मायने नहीं रखता, सच्चाई से जीना मायने रखता है वो सबसे धन्वान है जो कम से कम में संतुष्ट है क्योंकि संतुष्टी प्रकृती की डौलत है सच्चा ज्यान केवल यह जानने में है कि आप कुछ नहीं जानते हैं बिना जांचे हुए जीवन का कोई मूल्य नहीं है वो दूसरों के साथ कभी ना करे जो यदि दूसरा आपके साथ करे तो आपको गुस्सा आए